बहुत ही बड़ी खुशखबरी आरटीआई की तरफ से निकल के आई है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं खुशखबरी क्या है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आप सभी भाइयों का इंतजार आज खत्म हो गया। KVS रिवाइज आंसर की जो है आपका कल यानी 26 मार्च शाम 6 बजे आपको रिवाइज आंसर की देखने को मिल जाएगा दोस्तों। वो कहाँ मिलेगा देखने को? KVS की साइट पे, KVS डॉट कॉम पे। अगर आप लोगों को आंसर की देखने में कोई भी प्रॉब्लम होती है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, हम आपकी पूरी संभव मदद करेंगे। तो आइए दोस्तों, ऐसे में आप सबका सवाल बनता है कि क्या सर रिवाइज आंसर की आने के बाद मार्क्स बढ़ेंगे? तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल मार्क्स बढ़ेंगे। आपके चार या पाँच मार्क्स फिक्स बढ़ेंगे दोस्तों। आप सभी के यानी आपका अगर 110 है तो आपके 114 या 15 मार्क्स हो जाएंगे दोस्तों। ऐसे में क्या कट ऑफ भी हाई होने वाला है? तो जी हाँ दोस्तों, जब आपके मार्क्स बढ़ेंगे तो आपके कट ऑफ भी बढ़ेंगे। तो आइए इसी को लेते हुए मैंने एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है बनाया है, एकदम सटीक कट ऑफ है, आप लोगों को बताता हूँ, तो बने रहिए वीडियो में। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों KVS PRT के कट ऑफ को लेकर के। तो जैसा कि दोस्तों मैंने अपने हर वीडियो में आप सभी को बताया है कि KVS PRT वालों का जो है जनरल में जो होंगे उनका 120 प्लस होना चाहिए। तो अब रिवाइज आंसर के आने के बाद सभी के मार्क्स बढ़े हैं दोस्तों। तो ऐसे में आप अगर आपका KVS PRT में 125 है और आप जनरल से हैं तो आप सेफ हैं। ओबीसी, ओबीसी में अगर आपके 120 मार्क्स हैं तो आप सेफ हैं दोस्तों। और एससी एसटी की बात करें तो 115 से लेकर के 120 के बीच में अगर आपके मार्क्स हैं KVS PRT में तो दोस्तों आप एकदम बिल्कुल सेफ हैं। और बात करते हैं पीएच कैंडिडेट का, चूँकि दो भाइयों का कमेंट आया था कि सर आप पीएच वालों पे वीडियो नहीं बनाते हैं, तो पीएच वालों को बता दो दोस्तों, KVS PRT PH candidate का अगर आपका 110 मार्क्स है तो आप सेफ हैं। इंटरव्यू की तैयारी कीजिए दोस्तों, बेहिचक तैयारी कीजिए, आपको इंटरव्यू देने से कोई नहीं रोक सकता है। आइए अब बात करते हैं टीजीटी वालों की। तो दोस्तों टीजीटी वालों का कट ऑफ जो है जनरल कैटेगरी में 130 होना चाहिए और ओबीसी की बात करें तो 125 और एससी की बात की जाए तो एससी एसटी की 120 प्लस अगर आपके टीजीटी में है तो आप सेफ हैं। और पीएच भाइयों के लिए जो है 115 मार्क्स अगर आपके KVS TGT में है तो आप लोग बेफिक्र होकर के इंटरव्यू की तैयारी कीजिए। नो टेंशन, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों का इंटरव्यू पक्का होगा दोस्तों। और पीजीटी की बात करें दोस्तों तो पीजीटी का भी अगर जनरल में 130 मार्क्स आपके बनते हैं तो आप सेफ हैं, इंटरव्यू की तैयारी करते रहिए। ओबीसी की बात करते हैं ओबीसी में दोस्तों 125 से लेकर के 130 के बीच में यदि आपके मार्क्स हैं तो आप सेफ़ हैं। एससी एसटी की बात की जाए 120 प्लस मार्क्स अगर आपके पीजीटी में हैं तो आप सेफ़ हैं दोस्तों। और बात करते हैं पीएच कैंडिडेट, तो पीएच कैंडिडेट का 115 मार्क्स अगर हैं, पीजीटी हो या टीजीटी हो, तो आप लोग एकदम सेफ़ हैं दोस्तों। बेफिक्र होकर के तैयारी करिए, डॉक्यूमेंट रेडी रखिए। ऐसा मत कहिए कि हम अब जब कट ऑफ आ जाए तब इंटरव्यू की तैयारी करें दोस्तों, ऐसा मत करिएगा दोस्तों, नहीं तो आप इंटरव्यू से बाहर हो जाएंगे। आप इंटरव्यू की तैयारी करते रहिए, कट ऑफ अपने जगह पे है, वो आता रहेगा दोस्तों। रिवाइज आंसर की कल आने वाला है, वहाँ देख लीजिए। उसके बाद कट ऑफ जो भी आएगा, लेकिन अपन वह इंटरव्यू की तैयारी मत छोड़िएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।